और दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका Jagat Gyan यूट्यूब चैनल में। विंडोज़ 10 का LTSC version क्या है, क्या आपको इसका इस्तेमाल करना चाहिए या नहीं, स्पेशली ये किन लोगों के लिए बना हुआ है, इसी से जुड़ी हुई कई सारी बातें और इसका Review करेंगे। चलिए फिर शुरू करते हैं। इसी तरह के टॉपिक में इंटरेस्टेड हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना कंसिडर करिएगा। एक मजे की बात और, अगर आपके कंप्यूटर में विंडोज़ 10 अटक अटक के चलता है तो, तो बिल्कुल आखिरी तक देखिएगा। सबसे पहली चीज़ कि विंडोज़ 10 LTSC का मतलब क्या है, तो देखिए विंडोज़ 10 LTSC माने लॉन्ग टर्म सर्विसिंग चैनल। इसके नाम से ही आप समझ गए होंगे कि ये क्या चीज़ है। लॉन्ग टर्म यानी कि लंबे समय तक सर्विस देने वाला चैनल, इस तरह से आप समझिए इसे। मतलब ये उन कंप्यूटरों के लिए है जो लंबे समय तक काम करते रहते हैं, जिन्हें स्टेबल रहना ज़रूरी है, स्थिर रह के काम करना ज़रूरी है, जहाँ पर एक ही सॉफ्टवेयर या एक ही चीज़ का बार बार इस्तेमाल होता हो, जिन्हें रोज़ रोज़ अपडेट से कोई मतलब नहीं है, जिन्हें विंडोज़ के नए नए फीचर्स की कोई आवश्यकता नहीं है। मतलब टोटल मार के यूँ कह सकते हैं ये उन कंप्यूटर के लिए है जो कंप्यूटर का मशीन ज़्यादा है। इतना सुन के आपको पता चली गया होगा ये विंडोज़ 10 LTSC मशीनों के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम है। मशीनों में जैसे कि आपकी MRI machine हो गई, वहाँ पे जो कंप्यूटर लगा होता है, और आपकी सिटी स्कैन वाली मशीन हो गई, उसमें भी कंप्यूटर होता है, आपकी ATM machine हो गई, और आपके मॉल में जो मशीन नहीं होती जिनमें भाई साहब आपका कैश रखते हैं और कैश आपको उसी में से निकाल के देते हैं, तो इसी तरह की तमाम सारी मशीनें आपकी जो आर्मी वगैरह में मशीनें यूज होती हैं, क्या क्या बताऊं आपको, यूं टोटल मार के समझिए मशीनों के लिए ही ये ऑपरेटिंग सिस्टम इस्तेमाल बनाया गया है, क्योंकि मशीनों को विंडोज़ के रोज़ रोज़ के अपडेट से, नए नए फीचर से, उस तरह की तमाम सारी चीज़ों से कोई लेना देना नहीं होता है। बस एक ही काम को लगातार रोबोट की तरह करना होता है। इसीलिए इस OS की नॉर्मल विंडोज़ 10 के मुकाबले Requirement काफ़ी कम है। जैसे कि आपके कंप्यूटर में दो जी बी रैम हो या पेंटियम प्रोसेसर हो या इसी के आजू बाजू का कोई प्रोसेसर हो, तब भी आपका कंप्यूटर मस्त बिल्कुल आराम से चलेगा। कुछ और ज़रूरी चीज़ इसके बारे में बता देता हूँ, जैसे कि हमारे नॉर्मल विंडोज़ में 15-20 दिन में अपडेट आते हैं, कुछ ना कुछ फीचर वगैरह भी बदल जाते हैं और भी कई सारी चीज़ें होती हैं, तो इसमें आपको वैसा कोई अपडेट देखने को नहीं मिलता है। इसमें ढाई से तीन साल में माइक्रोसॉफ्ट की website पे एक अपडेट आता है, वो आपकी मर्जी के ऊपर है, आप चाहें तो Download करें या ना करें, नहीं तो आपका कंप्यूटर ऐसे का ऐसे ही आराम से चलते रहेगा। इसमें अपडेट के नाम पे बस आपको सिक्योरिटी अपडेट देखने को मिलता है। सिक्योरिटी अपडेट आना काफ़ी ज़रूरी होता है, इससे आपका एंटीवायरस मजबूत होता है, आपका कंप्यूटर पहचान पाता है कि भैया कौन सा वायरस है कौन सा वायरस नहीं है। अपडेट नहीं होगा तो आपका विंडोज़ का डिफेंडर यानी कि आपका एंटीवायरस मार्केट में किसी नए आने वाले वायरस को कैसे पहचान पाएगा कि भैया इसे पकड़ना है। आपकी जानकारी के लिए एक बात और बता दूं, आपके ये सिक्योरिटी अपडेट से कंप्यूटर कभी स्लो नहीं पड़ता है, बल्कि इसे अपडेट रखना चाहिए। अब ये आपका विंडोज़ 10 का LTSC नॉर्मल विंडोज़ से कैसे अलग हो जाता है इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए ये अलग इसलिए हो जाता है क्योंकि इसमें काफ़ी सारी छटाई होती है, इसमें कई सारे प्रोग्राम, ऐप्स, सर्विसेज को हटा दिया जाता है और कई सारे सर्विसेज और प्रोग्राम को डिसेबल कर दिया जाता है। ध्यान दीजिए यहाँ पे मेरा डिसेबल का मतलब ये है कि आपको अगर बाद में उसकी ज़रूरत पड़ती है तो आप उसे मैनुअल चालू कर सकते हैं। एग्जाम्पल जैसे कि आपका ये माइक्रोसॉफ्ट एज हो गया, कोर्टाना हो गया, कोर्टाना की भी है क्या ज़रूरत किसी मशीन में, इसी तरह की और भी कई सारी चीज़ों को हटा दिया जाता है। आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो खुद ही पता चल जाएगा। वैसे मैं आपको Review और इंस्टॉल करके दिखाऊंगा अभी। Review से याद आया, चलिए इसका Review कर ही लेते हैं। स्टार्ट होने में ये आपके नॉर्मल विंडोज़ की तरह ही है। यहाँ पे आपको जो वॉलपेपर मिलता है ये पुराने वर्जन वाला वॉलपेपर है। डेस्कटॉप पे आपको इसके वर्जन के बारे में कुछ डिटेल देखने को मिल जाएगी। टास्क बार इसको आपका देखने में थोड़ा अलग लग रहा होगा। स्टार्ट बटन पे आइए, यहाँ पे देखिए काफ़ी सारी चीज़ें इन लोगों ने रिमूव कर रखी है। सबसे पहला सर्च दिया हुआ है, सर्च पे जैसे क्लिक करते हैं सर्च वाला खुल जाता है। सेटिंग पे आएंगे तो आपके जैसे कि नॉर्मल विंडोज़ की सेटिंग होती है वो सब सेटिंग है यहाँ पे। और विंडोज़ एसेसरीज में इन लोगों ने कैलकुलेटर दे रखा है, ये भी आपके विंडोज़ सेवन वाला कैलकुलेटर है। विंडोज़ टेन वाला कैलकुलेटर थोड़ा हैवी होता है तो शायद इन लोगों ने उसी वजह से हटा दिया होगा। और बाकी और भी तमाम सारी चीज़ें हैं, जैसे कि मैं नोटपैड खोल के देखता हूँ, ये भी बिल्कुल सेम टू सेम वैसे ही है और काफ़ी फास्ट ओपन हो रहा है, आपने नोटिस किया होगा। एक चीज़ और ओपन करते हैं यहाँ पे, दोबारा से एसेसरीज में आई है पेंट, पेंट देखिए कैसा है। और चलिए मैं आपको बोल बोल के नहीं अब लिस्ट करके ही दिखा देता हूँ। देखिए क्या सारी चीज़ें हैं। एसेसरीज एक्सेस वाले में आ गए, यहाँ पे भी वही सब चीज़ें हैं जो पावर सेल में आई है। पावर सेल में कुछ चीज़ें हैं, विंडोज़ सिस्टम में आई है और ये आपका विंडोज़ का डिफेंडर भी दिया हुआ है इन लोगों ने। लगभग कुछ चीज़ें हटा दी गई हैं लेकिन डिज़ाइन को चेंज नहीं किया गया है। डिज़ाइन लगभग वैसे का वैसे ही आपको देखने को मिल रहा है। अभी चलिए इसके फाइल मैनेजर में चल के देखते हैं वो लुक कैसा दिखता है। बिल्कुल आपके नॉर्मल विंडोज़ की तरह ही दिख रहा है। इसके अबाउट सेक्शन में चल के देखते हैं कि क्या कुछ लिखा हुआ है। यहाँ पे विंडोज़ टेन जैसे कि प्रो लिख के आता होगा नॉर्मल कंप्यूटर में, तो यहाँ पे एल टी एस वर्जन लिखा हुआ है। और विंडोज़ एक्टिवेशन में एक चीज़ देखिए, नॉर्मल विंडोज़ की तरह इसको भी आपको एक्टिवेट करना पड़ता है, आपकी मर्जी है आप कैसे एक्टिवेट करते हैं। आपको मेरी स्क्रीन का रेजुलेशन कुछ कम ज़्यादा दिख रहा होगा तो वो मैंने खुद कर रखा है, इसमें कोई इशू वाली बात नहीं है। अब चलिए इसका कंट्रोल पैनल मैं आपको दिखा देता हूँ। बहुत लोग सोच रहे होंगे कि इसका कंट्रोल पैनल कैसा दिखता होगा। बिल्कुल ये देखिए आपके नॉर्मल विंडोज़ के जैसे ही है, कुछ भी अलग नहीं है। आपने मेरा लाइट विंडोज़ टेन वाला वीडियो देखा होगा, उसमें मैंने ये बताया था कि किसी कमज़ोर कंप्यूटर में विंडोज़ टेन चलाने के लिए विंडोज़ टेन के लाइट वर्जन का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, लेकिन वो जो लाइट वर्जन था वो किसी थर्ड पार्टी के द्वारा एडिट किया हुआ था, इस वजह से वो सुरक्षित नहीं था। उस केस में अब आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ये बिल्कुल आपके माइक्रोसॉफ्ट द्वारा ओरिजिनल ही है। अब इसे डाउनलोड और इंस्टॉल कैसे करना है इसके लिए मैं नेक्स्ट पार्ट बना दूंगा। फिलहाल मैं आपसे यहीं पर इजाज़त चाहता हूँ। कैसा लगा ये वीडियो, कोई समस्या है, कोई विचार है, किसी नए टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो आप हमें कमेंट्स करके बता सकते हैं। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप सब्सक्राइब करते हैं तो हमें सपोर्ट मिलता है। बाकी आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो यहाँ तक साथ दिया। चलते हैं, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना। जय हिंद, जय भारत।